Guys, good morning and welcome back my channel educational RK point. तो यहाँ पे एक vaccancy निकल कर आई है, वो भी कि बहुत बड़ी आप लोगों के लिए होने वाली है। जिन लोगों की जीके की प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी है, आपको पता है कि बिहार में कितने ज़्यादा vaccancy आने वाले हैं, यानी कि लिपिक के पद है, ग्राम पंचायती राज के हैं, सचिवालय सहायक है, ईटीसी एट ऑल। तो आपने देखा है कि अभी ही बिहार सीडीपीओ भी आया है। इस तरीके से यहाँ पे एक vaccancy निकल कर आई है। उस vaccancy का नाम क्या है, तो Bpsc में Ldc, ये पहली बार ये vaccancy को निकाला गया है, समझे। इस vaccancy को यानी कि Bpsc ने Ldc यानी कि 10+2 वाले जितने भी विद्यार्थी हैं सारे के सारे भर सकते हैं। अब आप लोग मुझसे ये पूछोगे कि क्या मैम 10+2 ही, मैंने तो ग्रेजुएशन कर रखा है, क्या मैं नहीं भर सकता? अरे बिल्कुल भर सकते हो। तो चलिए आइए जानते हैं कि इसके बारे में क्या है क्या नहीं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और घंटी वाले छोटे से बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी मेरी वीडियो नोटिफिकेशन घंटी आपके फ़ोन के सबसे पहले बजे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार लोक सेवा आयोग, यहाँ पे सबसे पहले जितनी भी लड़कियां हैं आपको 35% की छूट दिए जाने वाला है इस vaccancy में। तो टोटल vaccancy कितने हैं वो जान लीजिए। पदों की संख्या कितनी है तो 10 है, जिसमें से एक 4 क्या है महिलाओं के लिए है, 6 क्या है पुरुषों के लिए है, बाकी टोटल इतने सारे पोस्ट है 24 है। और 24 पोस्ट में से अगर आप इसमें एलिजिबल हैं तो कर सकते हैं। देखिए इसमें मांगता क्या है और इसकी सैलरी आपकी सुन लीजिए, सैलरी सुन लीजिए, 63,000 रुपये होने वाले हैं। इतनी सैलरी तो कोई नहीं देने वाला है। आइए इसके बारे में जानते हैं। शैक्षणिक योग्यता इंटरमीडिएट है, ओके। फिर क्या है, कंप्यूटर, कंप्यूटर संचालन। तो यहाँ पे देख लीजिए, आपको यहाँ पे कंप्यूटर यानी कि 16/4 16 अप्रैल तक आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। अगर आप पुरुष हो तो आपको 600 रुपये पे करने पड़ेंगे, अगर महिला हो, एस सी एस टी हो तो आपको 150 रुपये पे करने पड़ेंगे। यानी कि इसकी फ़ी कितनी है वो भी मैं आपको बता दूं। अगर पुरुष हैं तो 600, ठीक है ना, ये 600 है, ठीक है, और महिला है, एस सी एस टी है तो उन्हें 150 रुपये पे करने पड़ेंगे। फिर इसमें पूछे क्या जाएंगे वो भी मैं आपको बता देती हूँ। तो इस प्रक्रिया में पूछे क्या जाएंगे, रीजनिंग होगी जो कि 50 नंबर की होगी, और समान विज्ञान और गणित की संख्या कितनी होगी तो 50 नंबर के, 50 नंबर की होगी, यानी कि टोटल 100 नंबर के एग्जाम होंगे। और एक बात बताती हूँ, प्रत्येक सही उत्तर के लिए 4 अंक दिए जाएंगे और गलत उत्तर के लिए 1 अंक काट लिए भी जाएंगे, ओके, यानी कि 400 नंबर का आपका एग्जाम होने वाला है। परीक्षा की अवधि 2 घंटे 15 मिनट होगी। अगर हिंदी और अंग्रेजी प्रश्नों में से कोई भिन्नता होगी तो अंग्रेजी के प्रश्न ही मान्य होंगे। फिर क्या है कि प्रारंभिक परीक्षा पुस्तक सहित ली जाएगी, यानी कि आप पुस्तक भी लेकर जा सकते हो एग्जाम में।
प्रत्येक विषय के लिए एक पुस्तक ले जाने की छूट है, हस्तलिखित छाया प्रति ले जाने की अनुमति नहीं होगी। यानी कि प्रत्येक विषय के लिए आप क्या है, पुस्तक ले जा सकते हो। फिर क्या है, सामान्य अध्ययन के क्वेश्चन रहेंगे आपको। इस तरीके से आपके सारे सामान्य अध्ययन में क्या पूछे जाएंगे, समसामयिकी, भारतीय भाषाएं, पुस्तक, लिपि, राजधानी, मुद्रा, खेल, घटनाएं, जानकारी, सारे के सारे। फिर क्या है, सामान्य विज्ञान और गणित, गणित से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। गणित में भी जो आपने मैथ अच्छे से पढ़ा है आप लोग इस एग्जाम को बिल्कुल क्रैक कर सकते हो। फिर रीजनिंग के क्वेश्चंस आएंगे, इतने सारे हैं यहाँ पे देख लीजिए। आप ज़्यादा के लिए मैं आपको अपने टेलीग्राम Educational rk point पे पीडीएफ डाल दूंगी, आप वहां से देख सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं कि यहाँ पे क्या है कि भी सामान्य अभ्यर्थियों के लिए 600 और बिहार के जो फीमेल हैं, जनरल हो चाहे कोई भी कास्ट की हो या एस सी एस टी हैं, तो आप सबके लिए डेढ़ सौ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे। फिर चलिए, आप तो इतनी सारी ही जानकारी आपके लिए। ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ करने की तिथि 19 तारीख से स्टार्ट होगी और 16 तारीख को यहाँ पे खत्म कर दी जाएगी। चलिए ठीक है, तो अब यहाँ पे कुछ भी नहीं है। बाकी अगर आपको कोई भी दिक्कत आता है इस फॉर्म के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। टोटल सीटों की संख्या भी मैंने बता दिया, क्या आएगा क्या नहीं आएगा वो भी मैंने आपको बता दिया। अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट जरूर करें। Thank you.